शादी के बाद से ही ससुराल में नहीं रहती Aishwarya. जलसा से अलग बंगले में रहती हैं। बच्चन बहू बहू सास ससुर नहीं, पति और बेटी संग रहती हैं। ऐश, खुद अभिषेक ने खोला इस सीक्रेट का राज। जहां बॉलीवुड के सुपरस्टार amitabh bachchan के घर में चल रही अनबन की खबरें सारे जमाने में सुर्खियां बटोर रही हैं, तो वहीं इन बातों ने भी हर किसी की अटेंशन को जमकर ग्रैब कर लिया है। वहीं आखिर अलकाफ की बातों के बीच अभिषेक का यह खुलासा जो सामने आया है कि शादी के बाद से ही उनकी बीवी Aishwarya rai उनके और aaradhya के साथ अलग घर में रहती हैं। Aishwarya rai और Abhishek Bachchan इन दिनों अपने रिश्ते को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं। रिपोर्ट्स की माने तो ये कपल अलग हो रहा है। हालांकि दोनों ने इस पर अभी तक चुप्पी साधी हुई है। अनबन होने की खबर को हवा तब मिल गई जब Abhishek Bachchan ने अनंत राधिका की शादी में अपने परिवार के साथ एंट्री की थी। वहीं Aishwarya rai ने अपनी बेटी aaradhya के साथ अलग एंट्री की थी। अभिषेक और Aishwarya को अलग देखकर फैंस भी चौंक गए हैं। कभी दोनों कपल गोल्स सेट करते थे और अब अलग-अलग नजर आ रहे हैं। Aishwarya की अपने सास ससुर amitabh bachchan और jaya bachchan से नहीं बन रही है। क्या आपको पता है शादी के बाद से Aishwarya और अभिषेक सास ससुर के साथ जलसा में नहीं रहते हैं? इस बात का खुद अभिषेक ने खुलासा किया था। Abhishek Bachchan और Aishwarya की एक बेटी aaradhya भी है। Aishwarya अपनी बेटी की परवरिश बहुत अच्छे से कर रही हैं। ये बात कई बार अभिषेक भी इंटरव्यू में कह चुके हैं। एक बार मनमर्जियां के प्रमोशन के दौरान अभिषेक ने बताया था कि वो कहां रहते हैं। इस बात का खुलासा अभिषेक ने साल 2018 में किया था। फिल्म मनमर्जियां के प्रमोशन के दौरान Abhishek Bachchan और विक्की कौशल साथ में थे। इंटरव्यू में विक्की से अभिषेक की लाइफ के बारे में सवाल पूछे जा रहे थे। उनसे पूछा गया कि अभिषेक के घर का नाम क्या है। काफी देर सोचने के बाद विक्की ने कहा, जलसा। अभिषेक ने कहा, यह जवाब गलत है। जलसा में मेरे माता-पिता रहते हैं। मैं वत्स में रहता हूं, जो इसके बगल में है। अभिषेक के इस जवाब के बाद से हर कोई ये कयास लगा रहा था कि Aishwarya अपने सास ससुर के साथ नहीं रहती हैं। बता दें, Aishwarya और अभिषेक के बीच अनबन होने की खबरें लंबे समय से आ रही हैं। वो Aishwarya के साथ किसी भी फंक्शन में नजर नहीं आ रहे हैं। एक्ट्रेस के बर्थडे पर भी वो उनके साथ नहीं थे। Aishwarya ने अपना बर्थडे अपनी मां और बेटी के साथ सेलिब्रेट किया था। आपका इस पर क्या कहना है, कमेंट करके जरूर बताएं।
अंबानी की शादी में दो टुकड़ों में बटा दिखा बच्चन परिवार। ससुराल वालों संग बहू Aishwarya के रिश्ते में साफ नजर आई दरार। बेटी आराध्या के साथ अकेले आई Aishwarya. बहू के बिना अधूरे कुनबे को संग लेकर पहुंचे अमिताभ तो अभिषेक को देख बोले, लोग पति ने भी छोड़ा बीवी का साथ। जी हां, अनंत अंबानी और मर्चेंट की भव्य शादी के शोर के बीच amitabh bachchan का पूरा परिवार भी सुर्खियों में छाया है। आखिर मुकेश और नीता अंबानी के छोटे बेटे बहू की शादी के रेड कारपेट पर कुछ ऐसा जो देखने को मिला जिसने एक बार फिर लोगों को यह सोचने पर मजबूर कर दिया है कि अमिताभ का कुनबा दो टुकड़ों में बट चुका है। बिग बी के बेटे बहू अभिषेक और Aishwarya का रिश्ता सेपरेशन के मोड़ पर आ गया है। अंबानी के जलसे में अपने पूरे ससुराल वालों से अलग थलग जो नजर आई बच्चन बहू Aishwarya और बिग बी की पोती आराध्या। जी हां, यूं तो अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी में पूरा बच्चन परिवार शामिल हुआ, लेकिन अफसोस एक साथ नहीं, दो अलग-अलग टुकड़ों में। सबसे पहले परिवार के मुख्य amitabh bachchan अपने पूरे कुनबे को साथ लेकर पहुंचे। बीवी jaya bachchan के साथ सबसे आगे रहे अमिताभ, जिसके बाद बेटी श्वेता, दामाद निखिल नंदा, बेटे Abhishek Bachchan और नाती नातिन नव्या और अगस्त्य के साथ बिग बी ने हैप्पी फैमिली पोज दिए। हालांकि बच्चन परिवार के साथ बहू Aishwarya और पोती आराध्या को ना देख हर कोई हैरान रह गया। हर किसी की नजरों में Aishwarya की गैर मौजूदगी को लेकर सवाल नजर आया। लेकिन यह हैरानी तब और भी ज्यादा बढ़ गई जब Aishwarya ने अपने ससुराल वालों के पार्टी में अंदर जाने के बाद बेटी आराध्या के साथ रेड कारपेट पर अलग से एंट्री ली। बच्चन के आने के काफी देर बाद Aishwarya आराध्या को लेकर अंबानी के जलसे में आई। सुर्ख लाल कलर का हैवी सूट पहने और शाही गहनों में सजी Aishwarya किसी महारानी की तरह दिख रही थी। यूं तो Aishwarya के चेहरे पर मुस्कान भी साफ नजर आई, लेकिन लोगों को ऐश की इस मुस्कान के पीछे वह गम भी दिख गया जिसे बच्चन बहू ने लाख छिपाना चाहा। आखिर इतने बड़े जलसे में अपने परिवार से दूर दूर जो रही Aishwarya, Aishwarya आराध्या और बिग बी परिवार का अलग-अलग आना एक बार फिर से बच्चन के बेटे बहू की तलाक की खबरों को तूल दे गया है। नेटिजन्स अब ऐश अभिषेक के अलगाव को कंफर्म मान रहे हैं, तो कुछ लोग तो अभिषेक को बीवी का साथ छोड़ने के चलते ट्रोल भी कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा है, अब यह स्पष्ट हो गया है कि Aishwarya उनके परिवार का हिस्सा नहीं है। एक यूजर ने श्वेता पर तंज कसते हुए यह भी लिख दिया कि आखिर फिर एक ननंद ने एक भाभी का घर तोड़ दिया।
बता दें कि लंबे वक्त से यह चर्चा है कि अभिषेक और Aishwarya की 16 साल पुरानी शादी टूटने की कगार पर है। ऐसी भी खबरें हैं कि Aishwarya ससुराल जलसा छोड़कर लंबे वक्त से अपनी मां वृंदा राय के साथ मायके में रह रही हैं। आपका इस।